हाय फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त कुमार एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल magical education में। दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में काउंटिंग फिगर्स पढ़ने वाले हैं। मैं आपको बहुत सारे फिगर्स दिखा रहा हूं, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर भी। हम लोग पढ़ेंगे इसको कि कैसे सॉल्व करते हैं, कैसे इसकी ट्रिक्स हैं कि हम लोग बिना सॉल्व किए इसको कैसे हम लोग काउंट कर सकते हैं कि इसके अंदर कितने ट्रायंगल्स हैं या कितने रेक्टेंगल्स हैं इस टाइप के। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग शुरू करते हैं। और साथ ही मैं आपको एक बात और कह दूं दोस्तों कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर लीजिए। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। और दोस्तों, अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई भी कन्फ्यूज़न हो या आप किसी भी टॉपिक पर चाहते हैं कि वीडियो मैं बनाऊं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही वीडियोस को शेयर भी कीजिए ताकि आपके जैसे जो स्टूडेंट्स हैं वो भी हम लोगों से जुड़ सकें। चलिए दोस्तों, काउंटिंग फिगर्स पढ़ते हैं और ट्रिक जानते हैं कि कैसे इनको मात्र एक दो सेकंड में सीखा जा सकता है। चलिए सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन देख सकते हैं दोस्तों आप अपने स्क्रीन पर, इसमें पूछा है हाउ मैनी ट्रायंगल्स। तो दोस्तों इस टाइप का क्वेश्चन अगर हम लोग को करना हो कि किसी ट्रायंगल को कुछ टाइम्स में इसने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है, बांट दिया हुआ है, और फिर पूछे कि कितने ट्रायंगल हैं, तो इसके लिए हम लोग करते क्या हैं कि हर एक पोर्शन को नंबरिंग कर देते हैं। देखिए, जैसे इसको बोल देंगे नंबर वन और ये हो जाएगा नंबर टू, ठीक है। फिर जितनी भी नंबरिंग होती है उनको आपस में ऐड कर देते हैं, तो ये हो जाएगा वन प्लस टू, ठीक। तो one plus two is equal three, मतलब इसमें टोटल कितने हो जाएंगे ट्रायंगल, थ्री। आप देख सकते हैं एक बड़ा वाला ट्रायंगल और ये दो छोटे ट्रायंगल, तो टोटल थ्री ट्रायंगल्स इसमें होंगे। तो इसका ट्रिक यही है कि इसमें नंबरिंग करेंगे और सारे नंबर्स को आपस में ऐड कर देंगे। चलिए इसी टाइप का दूसरा क्वेश्चन देख लीजिए, आपके स्क्रीन पे आ रहा होगा एक क्वेश्चन, आप ट्रायंगल देख सकते हैं। इसमें आपका है कि कितने ट्रायंगल हैं, तो वही काम करेंगे, वन टू थ्री, नंबरिंग कर दिया। जब नंबरिंग करेंगे तो फिर क्या करेंगे, इन सारे नंबर्स को आपस में ऐड कर दीजिए, वन प्लस टू प्लस थ्री, ये टोटल हो जाएगा सिक्स। तो इसमें टोटल होंगे सिक्स ट्रायंगल, ठीक है। चलिए इसी का एक और देख लेते हैं क्वेश्चन। इसमें देखिए सेम है कि कितने ट्रायंगल होंगे, तो नंबरिंग करते हैं वन टू थ्री फोर, ठीक है। अब इसको क्या करना होगा, वही ऐड कर दें, one plus two plus three plus four, इस तरीके से इनको ऐड करेंगे ऐड करके लिख देंगे, ये हो जाएगा टेन। तो टोटल इसमें टेन ट्रायंगल होंगे। तो आपने देखा कि इस टाइप के क्वेश्चंस अगर हैं तो कैसे सॉल्व होगा कि अगर सिर्फ एक पार्टीशन किया हुआ है ना, तो एक टाइम, एक टाइप का पार्टीशन है अगर, तो इसको इस तरीके से नंबरिंग करके हम लोग सॉल्व कर सकते हैं बहुत इजी तरीके से, ठीक है। और अब चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगर इसमें एक बार पार्टीशन करके फिर बेस बनाया हुआ है, ठीक है, तब इसमें हम लोग को बताना है कि कितने ट्रायंगल होंगे, क्योंकि बेस बना दिया तो कुछ ट्रायंगल्स और भी बढ़ जाते हैं। तो इसका ट्रिक क्या है दोस्तों, इसका ट्रिक ऐसा है कि पहले तो हम लोग को बेस को इग्नोर कर देना है। देख सकते हैं आप, ये बीच में एक ये बेस बना हुआ है, इसको इग्नोर कर दीजिए। अगर इग्नोर कर देंगे तो बचेगा ये वन और ये टू, यही बचेगा, ठीक है ना। तो इनका कैसा ट्रिक था कि वन प्लस टू कर दें, यही ट्रिक था इसका कि आपस में ऐड कर देते हो नंबर्स, तो थ्री। अब बेस की बात करें तो बेस कितने हैं इसमें, देखिए एक बेस ये है, एक बेस ये है, टोटल दो बेस हैं, एक बेस ये है और एक बेस ये है, तो टोटल कितने बेस हैं, टू, तो इसमें टू का मल्टीप्लाई कर दीजिए तो टोटल हो गया सिक्स, मतलब सिक्स ट्रायंगल इस फिगर में है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। इसमें भी ये देखिए ये बेस है बीच में, इसको इग्नोर कर देते हैं तो होगा वन टू और थ्री, ये पार्टीशन हुआ है, इनको आपस में ऐड करेंगे one plus two plus three, ठीक है ना, तो कितना हो जाएगा ये सिक्स होगा ना। अब देखिए टोटल कितने बेस हैं, एक ये बेस है और एक ये बेस है, मतलब दो बेस है, तो टू का मल्टीप्लाई ये हो गया ट्वेल्व, ठीक है। चलिए इस टाइप के क्वेश्चंस हो गए। चलिए इसी का एक और एडवांस देख लेते हैं। अच्छा क्वेश्चन इस पे आप अपने स्क्रीन पे क्वेश्चन देख सकते हैं, यहाँ पे भी है और स्क्रीन पे भी आपको साफ साफ दिख रहा होगा क्वेश्चन। चलिए देखिए इसमें, इसको आप अपने से सॉल्व कीजिए। तो क्या करेंगे, पहले ये आपको बीच में दो बेस दिख रहे होंगे ना, देखिए एक ये वाला और एक ये वाला, दोनों को इग्नोर कीजिए। अगर इग्नोर करेंगे तो हम लोग के पास क्या बचा, एक पार्टीशन ये, एक पार्टीशन ये, ठीक है ना। इसको कैसे सॉल्व करते हैं, आपस में ऐड करके, वन प्लस टू ये हो गया थ्री होगा ना। अच्छा उसके बाद क्या करेंगे, जितने बेस हैं, कितने बेस हैं, देखिए एक बेस ये है, एक बेस ये है, एक बेस ये है, तीन बेस है, तो थ्री का मल्टीप्लाई, ये टोटल हो गया नाइन। तो यहाँ पे इसमें मतलब नाइन ट्रायंगल होंगे। अब इसको आप अपने से सॉल्व कीजिए, अपने से सोचिए क्या होगा। पहले तो हम लोग बीच के बेस को इग्नोर करेंगे तो पार्टीशन होगा वन टू थ्री फोर पार्टीशन, तो one plus two plus three plus four जो कि हो जाएगा टेन ना। अब नंबर ऑफ बेस देखते हैं, वन टू थ्री फोर, चार बेस हैं, तो क्या कर देंगे, फोर का मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा फोर्टी। मतलब इस फिगर में टोटल फोर्टी आपके ट्रायंगल्स हैं, ठीक है ना। तो इस तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हैं।
चलिए अब हम लोग आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा अलग टाइप का है। इसमें आप देख सकते हैं कि एक बड़ा ट्रायंगल है और उसके अंदर एक और ट्रायंगल है। तो इसका क्वेश्चन को सॉल्व करने का ट्रिक क्या है कि पहले तो बड़े वाले ट्रायंगल को वन बोल दीजिए। अब अंदर कितने, इस बड़े वाले ट्रायंगल के अंदर कितना ट्रायंगल है, सिर्फ एक ट्रायंगल है, तो एक ट्रायंगल के लिए लिख देंगे फोर, मतलब एक ट्रायंगल फोर ट्रायंगल बनाएगा, तो टोटल हो गया फाइव। ठीक ना, कुछ नहीं करना, सबसे बड़े वाले ट्रायंगल को वन बोलते हैं और उस बड़े वाले के अंदर जितने भी ट्रायंगल होंगे सबके लिए फोर अपना ऐड कर देते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, आपको दिख रहा होगा ये बड़ा सा ट्रायंगल, इसको बोला वन, देखिए ये सबसे बड़ा वाला ट्रायंगल ना। अब इसके अंदर कितने ट्रायंगल, एक ट्रायंगल ये है, एक ट्रायंगल ये है, दो ट्रायंगल है, तो दो बार फोर ऐड कर देंगे। ठीक है, तो ये हो गया नाइन, यानी टोटल इसमें नाइन ट्रायंगल्स हैं। तो इस तरीके से इन टाइप का भी क्वेश्चन हो जाएगा। तो अभी तक आपने जो देखा बहुत ही सिंपल सिंपल ट्रिक्स हैं। ठीक है, अभी हम कुछ और एडवांस देख लेते हैं। अक्सर एग्जाम में इस टाइप का पूछता है, तो मैंने थ्री पार्टीशन से स्टार्ट किया है, क्योंकि अगर टू पार्टीशन में करता, मान लीजिए इसको छुपा देता हूं, केवल इतना करता, तब तो आप डायरेक्ट कर सकते हैं कि बड़ा वाला ट्रायंगल अंदर एक ट्रायंगल है ना, तो फोर और प्लस वन फाइव हो जाएगा। अब मैंने इसको थोड़ा सा बढ़ा दिया है, इसमें देखिए तीन पार्टीशन है, एक पार्टीशन ये, एक ये और एक ये, किसी तरीके से इधर से भी देख सकते हैं, इधर से भी थ्री पार्टीशन। तो जब भी थ्री पार्टीशन होगा तो उसका आंसर हमेशा होगा दोस्तों थर्टीन, इसको आपको याद रख लेना है। ठीक है, अब नेक्स्ट देख सकते हैं, अगर चार पार्टीशन, देखिए वन टू थ्री फोर, कितने पार्टीशन है, चार, तो इसका आंसर हमेशा होगा ट्वेंटी सेवन। ठीक है, इसको आपको याद रख लेना है, इससे ज्यादा नहीं पूछता, केवल थ्री या फोर पूछता है एग्जाम में आपके, तो मैंने दोनों बता दिया, थर्टीन और ट्वेंटी सेवन। फटाफट एक बार रिवाइज कर लेते हैं, बहुत ही छोटा सा बहुत ही सिंपल से ट्रिक्स हैं। देखिए अगर केवल नॉर्मल पार्टीशन किया हुआ है तो नंबर्स दीजिए, उनको ऐड कर दीजिए, नंबर्स दिया ऐड कर दिया, नंबर्स दिया ऐड कर दिया। अगर बेस के साथ है तो पहले तो पार्टीशंस को नंबर्स दीजिए ना, ऐड कीजिए, और फिर जितने बेस उसका मल्टीप्लाई। पार्टीशंस को नंबर दिया, ऐड किया, जितने बेस उतना मल्टीप्लाई। पार्टीशंस को नंबर दिया वन टू, ऐड किया थ्री, जितने base one two three, total base देखते हैं वन टू थ्री उतना मल्टीप्लाई। नंबर्स दिया, ऐड किया, जितने बेस उतना मल्टीप्लाई। इसमें सबसे बड़े वाले को वन मानते हैं, अंदर एक ट्रायंगल तो फोर ऐड करेंगे। सबसे बड़े वाले को वन माने, अंदर दो ट्रायंगल तो दो बार फोर ऐड करेंगे। इसमें तीन पार्टीशंस हैं, <clears throat> तीन पार्टीशंस तो थर्टीन, सॉरी, फोर पार्टीशंस है तो ट्वेंटी सेवन, इसको याद कर लेना है। तो ये थे दोस्तों बहुत ही सुपर से ट्रिक, और आई थिंक कि आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा कि किसी भी ट्रायंगल के अंदर अगर हमें नंबर्स ऑफ ट्रायंगल्स बताने हैं कि कितने ट्रायंगल्स हैं, तो इसका सबसे अच्छा ट्रिक था ये। और इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से बहुत ही बड़े-बड़े फिगर्स के बारे में आप बता सकते हैं, काउंटिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने केवल ट्रायंगल्स के बारे में बताया है। जल्दी आपको दूसरा वीडियो मिलेगा जिसमें मैं आपको स्क्वायर, रेक्टेंगल और रेक्टेंगल के अंदर ट्रायंगल के बारे में भी बताऊंगा, ठीक है। तो इसी तरीके से वीडियोस देखते रहिए, और अगर आप हम लोगों से नहीं जुड़े हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको टाइम टू टाइम पता चलता रहेगा कि मैंने कौन सा वीडियो दिया। तो ये part-1 वीडियो था, इसी का part-2 वीडियो भी आपको मिल जाएगा बहुत जल्दी, जिसमें मैं आपको रेक्टेंगल, स्क्वायर और जो रेक्टेंगल के अंदर ट्रायंगल पूछता है उनकी काउंटिंग कैसे करते हैं ट्रिक के साथ। बिल्कुल दोस्तों एकदम ट्रिक के साथ मिलेगा आपको, सब मैं बताऊंगा। तो इसी तरीके से वीडियोस देखते रहिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लीजिए। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, कोई क्वेश्चन न समझ में आया हो तो कमेंट कीजिए। इस वीडियो को अपने किसी भी पेज पर जहां पे भी आप हैं, फेसबुक पर या ट्विटर पे जहां भी हैं, इंस्टा पर, आप इसको शेयर कीजिए ताकि आप ही के जैसे और भी स्टूडेंट्स हम लोगों से जुड़ सकें। सो फ्रेंड्स, इसी तरीके से वीडियो देखते रहिए। सी यू, हैव फन।
Yeah.